तिन्नों ताक्ता जिडियां पंजाब दे उत्ते कबजा करके बैठीयां से सिंगा ने गुर्मता कीता है एलान कीता है पंजाब दौलत या ही ते सिख खाएं दखणी पच्छमी किम ले जाएं इस दखण तो आनारे मराठे पच्छम दराखैबर पार करके जड़ा पंचसात गडरिया आजड़ी कठे कर दे आ जान दे इनन वसी एक खांड नहीं देनी है अल्टीमेटली उस तर्थी दे उत्ते उस नवी मैप मेकिंग ने जनम लेया है नवे बार्डर ड्राव खालसा पंतने कीते असी कल्ला एक राज नहीं किता हुए है असी इंटरनेशनल पावर स दो ट्रीटी साड़ी हैं ट्राई पार्ट राइट तिन तिरी हैं अठारा सो बतारी चबारजा शेर सिंग लहौर दे तखत ते सन उन्हों एक ट्रीटी साइन होई बिट्विन सरकारे खालसा जियो एंपरर आफ चाइना दलाई लामा अफ तिबत जिद तिद तिबत ऐजे होई है लदाख सिखाने खालसा राइदा गिल्कित बालस्तान इस सारे सिख राइदा हिस्सा बढ़ाए तो उस तो पहला एक ट्रीटी बिटिश शाज शुजा एमद शाब दाली दे उदा डिसेंडेंट और मारजा रंजीत सिंग विचकार के अफगानिस्तां जो बादशा आपत करन दी गाल कर रहे हैं अज एक वार फेर अपर्चुनिटी साड़े द्वार ते दस तक दे रही है दिलों महबत जिन से सचया जिन मन होर मुख होर से कंडे कचया रते इश्क खुदाए रंग दिदार के विस्रिया जिन नाम से पोएं पार थिये आप लिए लड़ लाए दर दरवेश से तिन तन जनेंदी माओ आए सफल से परवर्दगार अपार अगम बियानत तू जिना पच्छाता सच चुमा पैर मू तेरी पना खुदाए तू बखशंदगी शेख फरीदे खैर दीजए बंदगी वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फते साहिब शेख गुरु गरंद साहिब जीदी हजूरी वी जुड़े बैठे सद्गु जी दा अपना आपा गुरु खालसा साथ संगत जीओ आज दा ए विशेश दिवान विशेश इकट जेड़ा ना सिरफ गुरुद्वारा साथ चे बैठी हैं हजारा सिक्स संगता दा इकट है अड़र्ड मीडिया चैनल जराईं लखा लोकां तक दुनिया दे हर कोने विच पहुंच रहे यूथ फेडरेशन इंटरनेशनल सिक्स यूथ फेडरेशन जित्थे चाड़ी वर्यानों याद कीता गया उना दे सीनियर्स जिनाने जून चुरासी तो एकदम बाद स्तंबर चुरासी च आल इंडिया सिक्स स्टूडेंट फेडरेशन दी पैड़ चाल दूं अगे तोर दे हैं विदेशा विच इस जत्थे बंदी नू स्थापत कीता है पाबंदियां दे बावजूद मिशन नू जारी रखे है ते आजे खुशी ते मानवाड़ी गाले के उना ने इस दा बैटन अगले यूथ दे हत्थ फड़ाए और गुर्मत पर नाड़ी नू पंच पर दानी नू समर्पत हुं दे हैं पविक दी लीडर्शिप नू सामने दे मुबारक दी गाले और मैं शुकर गुजा रहे हैं कि आज मैं इंगलेंड दी हैं सिक संकता दे विचकार अल्मूस चाड़ी वरें बाद ही मैं आप दे दिदार कर रहे हैं जदो परसों हीत्रो एरपोर्ट दे हुते पहले पैर इंगलेंड दी तर्ती दे रखे ते मान दे विच एक सो पंजातर वरे पहला अठारा सो अनुजादा ते आना है कि कदे इसे तर्ती वाड़या ने एक कंट्री आफ शॉप कीपर्स जे शुनू नापोलियन बोना पार्ट ने किया ऐसी कि मैं अठारा सो नौ दी अम्रतसार दी संदी कीती अठारा सो सैंती दी रोप कि मैं साजशा करके इना तो दुगणी टेरिटरी जिन्दी आज जे ना दी टेरिटरी है उस तो दुगणी टेरिटरी तिन लख मुरबा मील तो ज्यादा सरकार खालसा जी हो जिसने वफा नभाई मारजा रंजीत सिंग एंड तक हला एक स्टेज ते उना दे जैनल खास्ता और ते जैनल मोकम चांद जदो अम्रत सार दी संदी हो रही सी और बाद दे विच दूसरे सिक्स जैनल अठारा सो सैंती तक ते सिखा दे कोर्ड स्टेट अफ दा आर्ट मिलिटरी सी यॉर्पियन जैनल जैलार्ड वेंतुरा इना राइं और जिस लेवल दे उते इवन साध अपनी टेरिटरी दे विच गोड़ा बारूद बंदूका तोपा उना दी बनतर जड़ी बाद चिना ने अपनियां कॉन्फिडेंशल रिपोर्ट्च किया के इना दियां तोपां दे गोड़े ज्यादा एकुरेट सी दैन इना दे मुर्क्च बणियां तोपां दे लेकन सि पर जिवें उदों भी इना ने किस कदर कंस्पीरेसिज कीती हैं करेक्टर सैसिनेशन लफज मारानी जिन्दा क्योंके जदों सी दुखी है महापत्दी कहानी ग्रीक ट्रेजडी ता इमेजिनेशन जो पैदा हुई पर इससे तर्ती दे उत्ते कदे मारानी जिन्दा ने आपस पहली वार उना दे कजन सरदार ठाकर सिंग संदा वालिया गुरु गरंद साब दी भीड लाय के पहुंच देने इस तर्ती ते उदे दिदार कर देने सिखी वाल मुड़ देने ते एक चिठी जड़ी दिलीप सिंग दी लिखी हुई है ओस चुने के के तुसी मेरे त इंसीट बाई चीटिंग और यू प्रॉमिस्ट ऑन विच यू हव नो कंट्रोल मेरे पुर्खेंदा तरमी बहुत चंगा सी और मैं ओस पासे वाल मुड़ रहे हैं और एवी बगावत है रिबेलियान है के अखीर उना ने साफ रांस दे बेशा की होटल च पैनीलेस मैं दे तो और ते चड़े पर उना ने ये दस्या के डिफाइंस किनू केंदे ने ओ तो खा एक सो पंजतर साल पहला दी याद आहानी ते अज ज़दों दिवान दे विच पिछले लगपक चार केंटे तों सारी कारवाई नो सुनन दा मौका मिड़े है लगपक सत साल तों जगतार सिंग जौल जनानू इना दी माई सिक्स ने टिप दिती है और इदे बावजूद सक्सेसिव हकूमता घुजरिया ने किने किने सो एंपिया ने लिखे है पर कारवाई किसले ही नहीं क्योंके एक कंट्री आफ शॉप कीपर्स अगेन उस किसम दे वपारक और दूसरे वीर द नू आनस्रेबल बनाना चाही दे और सब तो बेस्ट तरीका इना दे उते एग्रेशन दा जा एग्रेसिव स्टांस दा अपने बच्चे बच्चिया नू जिड़े अगली जैनरेशन ने संबाड़े अपने करां दे विच्वी क्योंके समेदी सी मैं मैं उसनू लंगणा न है जडि यह दो फी सा दी जन्रेशन वेस्टन लोक मन दे ने दो जन्रेशन पहला कोी बहुत लंबा नहीं है जदो असी बजुर्गा दिया काहाणिया सुन दे घ। पुत्तर हो जाने ने वुत सपुत्त करेंड अनलिय अग्र्री इनश्पुत्रीयां हो जान दे आने बहु विचार गोश्टी दे दोरान में किया सी कि पाई महराज सिंग पहली आवाज सी जिनाने सिख राज जान तो बाद आवाज बुलंद कीती बगावदा चंडा चुक किया खालसा राज वापसी दी गल कीती किसे मुखबर ने शाम चुरासी दे नेड़े मुखबरी करके उनानू उना दे साथी सिंगा उनू फडवादत है और उपहले पुलिटिकल एकजाईल प्रिजिनर ने महराजा दिलीब सिंग बाद चांदे ने जिनानू सिंगापूर जलाव वतन करके पीजिया गया है और उते ही उनानू एक हनेरे कमरेच रख्या गया है उते ही उनाने अखीर ले साल है जिलते आज एक इतहासक गुरद्वारा सुबाएमान है पाई महराज सिंग तो बाद जे इना लागपाग एक सो पज़तर सालां दे विच देखिए जिनिया मुवमेंट्स बहादरी दिय कहानियां बहुत ज्यादा ने लेकन इस गल्दा भी त्यान रहे प्यारा सिंग निर्चल एक स्टेजी कवी सान मंजी साब दिवान हाल्च अक्सर ओ जिड़ा अपनी पोईट्री केंदे सी उनाने एक कपलेट किया एक वार के बाजी लागए पाने शाह औरी असी तो अन पन हुमेड तो पहली रिबैलियन आम्ड रिबैलियन शुरू हुंदी है गदरी बाबियां दी बहुत वड़ी कुर्बानी है किने मुलकाच गदर पार्टी दा पसारा सी बड़े बहादरी देनाल जिसनों एक याज है के ड़फाएंस ही नहीं एक ने भी मौफी नहीं मंगी इ लेकन इस सब्दा इन्दा एंड कंक्लूजन की निकले है जब साड़े को लितिहासक मौका आया है असी किमें गवाया है उस दी गल करन तो पहला हमें कह दिया है के पाई महराज सिंग तो बाद लग पग इना समुचे डेड सदीदे विच संजनैल सिंग खालसा पिंडरा व विर्सा की है शेरा दे पुत होन दा मतलब की है ते फिर जून चुरासी दा पहला हफ़ता बेशक एक लू कारा चुरासी है उस दी चाड़े में दुखत याद वी अजसी याद कारे है पर एस साड़ा काड़ा दौर नहीं है एस साड़ा फखर यो गोल्डन दौर है आर्मी सदी चसी सिख करेक्टर नू देख देए ते काजी नूर दिन जड़ा अबदाली देनार आंदे जड़ा साग केंदे है इसे कानू पर्श्य कुते है नू केंदे ने पर फेरों केंदे है कि नहीं इननू साग ना कौओ जे देखने बहादरी की है जंक दे मैदां चा परनवाड़ा कौन है इना दे बराबर दा करेक्टर के दे जून चुरासी जाए इस चाड़ी साल दे दौर दे विच खास्ता और ते साड़े जुजारूस संगरिश दे दौर दे साड़े उना नायका नू देखने ते फिर जेस दें कंब दी उस बाड़ी लेंगविज दे आ के गिविंग दा एडवर्सरी इस ड्यू दे फार्ट दा लास्ट ब्रेथ एंड बुलिट के जदों तक उना दे साच इक वी सा सी ते उना दे कोडिक वी गोडी बाकी सी ओ अखीरले सा ते अखीरली गोडी तक लड़े ते जे वेद मर्वाहा दिली दा कुल पुलस कमिशनर रेटायर हों तो बाद किताब लिख दे ते जिंदा सुखा दे उत्ते दो पेजिज और उस दा एक दा हेडिंग है जिंदा वस नॉट अन और्डिनरी मैन वो जरूर तुसी देखो क्योंके अज हकूमत दा जोर लगा हुए है कि ओ साड़े इस दौर नो काड़ा दौर साब कर दे मिलान कुंद्रा एक फ्रीलेंसर थिंकर हुए है उस दी एक कोट है जिन्नु दुनिया दी है सारी हैं फ्रीडम स्ट्रगल जवाड़े कोट कर देने उस दा कहने है दा फिर्स्ट स्टेप तोवर्ड लिक्विडिशन अफ़ पीपल इस तो इस बुक्स, इस कल्चर, इ दे वर, इंड वट दे आर, दा स्ट्रगल इस अफ मैमरी अगेंस्ट फॉर्गेटिंग, के क्यों जड़े सामराज हुं देने, दूसरे नू हडपना चों देने, सिक मैज एक तरम नहीं है, सिक एक तहजीब है, ओ तहजीब, ओ सिविलाइजेशन, जना नू दस गुरु जा दामिया ने, पूरा कड़े है, और उस तर्थी दे उते, ओ ब्रह्मन वाद जिदी डॉमिनेस्ट रिगवेद देनार सी, चार हजार साल तो पहला है, जे ओ सुनू उस तर्थी दे उते, पहला चैलेंज होया सी, ते ओ महातमा बुददा होया सी, और बुददा क्यमें सफाय कीता है, अलामा इकबाल ने, बांगे दरा, उना दे किताब है, उस ते विच एक नजम, नानक नजम दे थले, और उस चो उस ने पहला बुददी काल क्यर्दे आए क्या है, के पाई किवें बुददे थाट नू इना ने इन डिस्ट्रॉई कीता है, कला गला नार नार नही तो फिर शस्तर से मारो, और किवें बुददा सफाया कीता है, उस अलामा इक बाले केंदा है, के ब्रहमन सरशार है, अब तक मेपिंदार में शमाए गौतम जल रही है, महफले अग्यार में, के अजवी ब्रहमन हंकार दी शराब दे विच मद मस्ते, ते गौतम दी गल महफ थाईलेंड, चीन, वितनाम, कुरिया, उत्थे जवदा थौट है, ईत्थे ब्रहमन खा गया उसनों, और फिर बुद और गुरुनानक साब दे विचकार लग पक दो हजार साल दा समय, इकदम अलामा इकबाल, दो हजार साल दा सफर तै कर दे हैं, केंदा है, बुद का दा, फिर बाद, मुदत के मगर रोशन हुआ, नूर अबराहम से आजर का घर रोशन हुआ, के बुद परस्तान दा मुल्क, फिर मुदता बाद, एस दे कार रोशनी होई, मानो, अबराहम, जड़ा सांजा पेगंबर है, यहुदियां दावी, इसाईयां दावी, मुसल्मान आजर सी, के आजर दे कार अबराहम आया, गुरु नानक साहिब चो अलामा एकबाल नू इना तिननो सेमिटिक तर्मा दे, प्राफिट अबराहम दा देदार हुन दे, और फिर उसने का भी गुरु नानक साहिब ने, इस तर्थी दे उत्ते आखे, क्योंके इस गल्दा ते कान रहे, लड़ाई मैज कोई दिली चिंदरा गांदी आ गए, आज मोदी आ गया है, कालनू इना देनार नहीं है, लड़ाई थाट दी है, जनू अफसल एसनन दावा है, जदो नौ जून नू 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 नवा का लुक आरा है, नजम लिख दे, ते उस दे विच उनने कहा क हाँ वेरियां कट वखाड़े है, पंच सदियां दा वेर, एक लाइन सारे इतिहास नू बयान करदन दे ये, ते अलामा एक बालू नू नजर आ रहे है, के गुरु नानक कीन है, ते ब्रामनू नू नू नजर आ रहे है, के चैलेंज की है, उसने क्या, अह शुदर के लिए हिंदोस्तां गम खाना है, दर्दे इनसानी से इस बस्ती का दिल बेगाना है, फिर उठी आखर सदा, तोहीद की पंजाब से, हिंद को एक मर्द कामल ने जगाया, खाब से, तोहीद, एक रब, साहिब मेरा एक को है, एक को है, पाई एक को है, ओ बुलन दावाज, जेस ने वेड़े दे हाकमा नो चैलेंज कीता है, राजे शी, मुकदम कुते, जाए जगायन बैठे सुते, चाकर नेंदा पायन काओ, रत पित कुते ओ चट जाओ, किने हिूमन हिस्ट्री दे विच किसे प्राफिट ने, एस लेवल दे उते, वंगारिया हुए, उस तर्ती दे उते नीचा अंदर, नीच जात, नीची हूँ, अत नीच, नानक, तिन कह संग साथ, वड़े हैं सियों क्या रीस, जित है, नीच समालियन, तित है, नदर तेरी बक्षीश, दोसो ती वरेदाए सफर, जदो दसवे पाधशा, रंगरेटे, गुरू के बेटे, गालना लोंदे ने और राजबाग दी बक्षे जो सत्गुरू ने सानू की तिन गरीब सिकन को देऊं, पात्शाही, ये याद रखे हमरी गुर्याई, एक ओर रेविलूशन है, लड़ाई, एस वेडे, ब्रामनवाद, ओ दूसरा हत्यार, जवें आज ट्रांसनेशनल रिप्रेशन क्राइम, इस दा जिकर हो रहे है, बिल्कुर ठीक क्या गया है, के शुरुआता है, इस दी जून चुरासी तो एक दाम बाद होई, मैंनू कदे कोई पलेखा नी रहा हून, कैनेड़ाच, सुख तालिवाल, एमपी, जा हो रवाद चुकरे ने, के कनिशका कांट, एर इंडिया जड़ सिखां दे खातेच पाया गया, और एक वाक्या देनाल, साड़ी मूवमेंट नू इंटरनेशनल टेरिजम दे खातेच ले आंदा गया है, इदी दुबारा इन्वेस्टिगेशन हुए, चाल उदों ही रहा है सी, फड़े हुन गया है ने, क्योंके अल्टीमेटली, ए बेश सिंग खंडा दा, केमिकल वैपन दे राई, उना दी शहादत, अठारा जून नू, पाई हरदीब सिंग निजर, गुरु नानक से, गुर्द्वारा साब सरी दे, पार्किंग लॉट दे विच उना दा, कोल्ड बलेडिड मर्डर, और उस तो बाद, असी अमेरिका दे विच खड़े हैं, तुसी इतिहास तो वाकफ हो, अल्मॉस्ट जो मैं दिवान दे विच भी देख रहे हैं, तुसी सारी एक्टिविस्ट हो, लम्मे समय तो इस पास से तुरे होए हूँ, और अज जड़ी ऑपर्चुनिटी है, साड़े कोड, एक अन्क्लूजिंट हर को ये जड़ी हैं, तुसी चेंजिस देख रहे हूँ, नवें मैप मेकिन, नवें मुल्क हमेशा क्राइसिज वार चु बन देने, जे मिडल इस्ट आज बेशक जो कुछ गजा दे विच हेलपलेस फलस्तीनिया दे उते, इसराइल कर रहे हैं, आसी उनू कंडेम कर दे हैं, पर एक गालदा ते हान रहे हैं, कि ए मिडल इस्ट साड़े छे सो साथ सो साल आटोमाइन अंपायर दे थले सी, जड़े इसलाम नू मननवाड़े सी, जिस नू सलतनत इसमानिया क्या जान दे अर्दू दे विच, अदरवाईज ए आटोमाइन अंपायर है, साथ सो साल इस सारे इस सारे मिडल इस हता जो दे निकले है, नवी मैप मेकिंग हुई विद दा नौच अफ दा पैन, कि आज साओधी अरेबिया है, वफदार टबर सी इना दे हवाले कार देता है, विच्चे इस सीरिया दे देता है, जॉर्डन शाह नू दे देता है, फिलस्तीन जड़ाव ब प्रांस दे हवाले का, इवे यॉर्पियन पावर्ज ने मैप मेकिंग की ती, और उस मैप मेकिंग चो बेशक आज आलमोस्ट पंजतर साल बाद एक नवी मैप मेकिंग है, पर ये बिल्कुर ठीक है, कि पहली वार, क्योंकि जियो पॉलिटिक्स बड़ी इंपॉर्टेंट ह दी है, जे नादर शाह ना अंदा ते शायद मगलिया सल्तनत दा जवाल शुरू ना हुंदा है, उन्हें एक वार हला के रह दता है, फिर उदा जर्नेल, ऐमद शाब दाली किन्ही वार आया, किन्हें हमले, मराठे भी आगए, पंजाब दे, विचो भी आगए, तिन पावर दी, लोग बोली, जिक बोली है, अजे आये मरहटे, जेना वस्दियां भी पटे, और उन्हें देना किन्हें सिखा ने उस पीरियड नो अवेल कीता है, तिन्नों ताक्तां, जिड़ियां पंजाब दे हुते, कबजा करके, बैठीयां से, सिंगा ने गुर्मता कीता है, ऐला या आजड़ी कठे कर दे, आज़न दे, इननों वसी एक खांड नहीं देनी है, ते अल्टीमेटली उस तर्थी दे उते, उस नवी मैप मेकिंग ने जनम ले आया, नवे बार्डर ड्राग खालसा पंतने कीते, आजड़ी लाइन, जिस नो डूरेंड लाइन कें देने, जहां सिंदू, असी द्रियाय अटक भी उनों केंदे हैं, ओ क्रॉस करके पिशावर तों दराख है बरतक दा एरिया वर्टिकली अफगानस्तान नो डिवाइड कीता है, असी कल्ला एक राज नहीं कीता हुए है, असी इंटरनेशनल पावर सां, ट्राइपार्टाइड ट्र सरकारे खालसा जियो, एमपरर अफ चाइना, दलाई लामा फ तिबत, जिद तिबत ऐजे बफर होया है, लदाख सिखाने खालसा राज़दा गिलकित बालस्तान, इस सारे सिख राज़दा हिस्सा बढ़ाए, उस तो पहला एक ट्रीटी बिटिश, शा शुजा, एमद शा अ ताली दे, उदा डिसेंडेंट और मारजा रंजीत सिंग विचकार, के अफगानिस्तां जो बादशा कौन बढ़े गए, लहौर दरबार ने डिसाइड करना सी, जा अंग्रेज़ां दी सहम तीनाड होना सी, सो असी उस किसम दा राज मानिया होया है, आइडियल राज, एक स साड़े द्वार ते दस तक दे रही है, और ये गाल दा ते आन रहे, संतारी द्वार दी गाल हुंदी है, बेशक हरी कदा अपो अपना नजरी है, सार कपूर सिंग और आने साची साखीच, छे वार सिक स्टेट बंदे बंदे रोकना, ये बलदेव सिंग दी एडमिशन मनन नहीं है, जदो डेथ बेड़ते सी, वैसे जड़ी डाइंग मैं दी स्टेटमेंट हुंदी है, उन्हों कोट दे विच्वी क्रेडिबल मन्या जान दे, पर मैं इसनों अकसर उड़ दू दे एक शिर्च ब्यान दे, कि वो वक्त भी देखा, तारीख की घड़ियों ने, जब साड़ा केस दुनिया दे विच इना ने, खुद जिस किसम दी एग्रेशन करता है, चाड़ी सालां तो रहे सी, पर पाई हरदीब सिंग निजर दा, एक फकीर सिक दा, मैं दो महीने पहला ही जूंच गया, उन्हों मिलन दा भी इतफाक होया, मैं समझे दा हैं भी बहुत वा दी शहादत गेम चेंजर है, आज दुनिया पार दा मीडिया है, जिवें उन्हों ने, इलेक्ट्रानिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, जिवें वो लगाता है ना, एक साल तो उन्हों ने इशू नो डाई डाउन नी होन दता है, इसे तरह, विदन दा सिस्टम, अमरीका दा स्टेट डिपार्टमेंट होए, वाइट हाउस होए, एफबी आई होए, जस्टिस डिपार्टमेंट होए, होम लेंड स्क्यूरिटी होए, उन्हों ना पिछले एक साच लाग पाग दो साधियां हाई प्रफाइल मीटिंग्स दो-दो केंटे दियां होई आने, पहली व इना दा मीडिया भी रिपीट कारदा सी, होन खालस्तानी एक्टिविस्ट कहना शुरू कीता है, इंडियन स्टेट नो एज रोग स्टेट और जवें अमरीका दी एफबी आई, एस नो निखल गुपता नो विदन वान एयर, चेक रिपबलिक तो एक्स्टाडाइट करके ल गई है, इस सारियां होपस ने, लेकिन अल्टिमेटली सार नो दस्वे पादशादे, इस फर्मान नो अपने मदे नजर हमेशा रखना चाहिए है, के कोई किसी को राज न दे हैं, जो ले हैं, निजबल से ले हैं, और सार कपूर सिंग जो दो एदी ट्रांसलेशन कर देने, वो कहने हैं, के ए निजबल दे है, के हाला तो पैदा हुन देने, के कोई भी डारेक्टली कदे पावर नहीं देन दे है, जे हाला पैदा हुए ते लहोर दर बार ने सिखान नो नवाबी आफर कीती, जड़ी पहली वार रेकिनिशन सी अफ़ दा साब नेशन, उनों तक वाल तुरी है, असी संतारी दार दी लीडर्शिप नो दोशी दास्ते हैं, के ते पविखदीयां पीडीयां, साड़े दार दी लीडर्शिप नो भी, साड़ी जनरेशन नो भी, दोशीयां दे कटेरेज ना खड़ा कर देन, के पाई मौका आया ऐसी, तुसी बहुत चंगा है, वाज मैंनों बहुत चंगा रगए है, जमें सारे इस असी राडमिन के बैठे हैं, कोई बहुत ते डिफरेंस नहीं होंदे, अमरीकन कहने ने, वी एग्री टु डिस एग्री, के असी संगालनार सहमत होई है, के असी सहमत हो सकते हैं, ए जानदार कौम अच, हैं, पर अज मैं कंक्लूजन दे विच ओ अलफाज, जड़े सरदार जसा सिंगालु वाडिया ने, वड़ा का लूक आ रहा है, जदो वापरन वेडे चार्च फेरे की रापया जान दे, कोपर हीडे दे, ओस दे, ओना सारे कई मीला तक फैली जूच, और असिक जर्नायल, मि स्ट्रेटजी की होए जांग दी, को उना क्या मिसल वंड, अब कब हूँ न पाओ, रड मिल के ए पंथ बचाओ, इस विड़े, के इस विड़े जड़ी स्ट्रगल है, और एही का लाज सिक नेशन दे सामने हैं, पैंती मिलियन सिक नेशन, डेटर्मिंड है, संद्य नैल सिं लेने, ते शहीदां दे खूंदा हक, खालस्तान दी प्राप्ती ना जुड़या हुए, खालस्तान तो हटवा, कोई भी अगर मगर इफ किन्तू प्रंतू इफ बट कर दे, उनू उदे थाट नू थो इट अवए, क्योंकि इस वेड़े, एक कोई गाल दे उते फोकस, पाई सानू करण दी लोड है, के असी खालस्तान हासल कर सकी है, पुरातन सिंगा दा विश्वास, जो साड़े डेड़ लक तो ज्यादा, गुरू कलगी तारदे स्पुत्र स्पुत्री हैं, जना ने अपने स्रीरां दे ठीकरे, दिल्ली साम राइदे सिर्ते पने, ताके कौम दा वड़ा कल, शान मता हुए, मान मता हुए, उना दा विश्वासी, दिल्ली तख्त पर बहेगी, आप गुरू की फाज, छतर चुलेंगे सीस पर, बड़ी करेगी माज, किसे भी पुल चुक लई मौफी, वाहिगरू जी का खलस, वाहिगरू जी की फत्र. पारी आप मौफी, दिल्ली तब के जude, जी का खलस, इल्ली तो, बढ़ मौफी, रहिगरू आपने, वाहिगर आप लगुँ, वाहिगरू की बढ़खनी और जी का छबक पुल झाल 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 झाल